अस्सलाम वालेकुम my dear students. तो फिर बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं चैप्टर नंबर सेवन, इसके एक्सरसाइज जो कि होगा हमारे पेज नंबर सेवेंटी फाइव पे। आज हम करेंगे आंसर इन ब्रीफ, जिसका फर्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है why was there no money in the box. ठीक है, जो वो बॉक्स था उसमें पैसे क्यों नहीं थे? तो फिर इसका आंसर है There was no money in the box because all the money had been spent on grandmother medicines and treatment. उस बॉक्स में पैसे इसलिए नहीं थे क्योंकि जितने भी पैसे उस बॉक्स में रखे हुए थे वो सारे खर्च हो गए थे। किस पे? ग्रैंड मदर के मेडिसिन्स और उसके ट्रीटमेंट पे। Second question, did grandmother like it when Riya played the violin? Grandmother को क्या पसंद थी जब रिया वायलिन बजाती थी? अगर थी तो हमें उसकी दो रीज़न देने हैं, ठीक है, यानी कि क्यों पसंद था ग्रैंड मदर को। Yes, grandmother like it when Riya played the violin. हाँ, ग्रैंड मदर को पसंद था जब रिया वायलिन बजाती थी। अब इसका रीज़न कुछ इस तरह से, first reason, grandmother like when my friend come home with me because we played music for her. ठीक है, ये हमें, ये हमने कहाँ से लिया? उस बुक में से जो रिया ने स्टेटमेंट बोले थे, हमने वो यहाँ पे लिखे हुए। ठीक है, ग्रैंड मदर को जब रिया के साथ उसके दोस्त उसके घर पे आते थे, ग्रैंड मदर को वो बहुत पसंद था। क्यों? क्योंकि रिया और उसके फ्रेंड्स ग्रैंड मदर के लिए क्या करते थे? गाना बजाते थे। Even in the concert grandmother enjoys herself and nods her head with the beats. ठीक है, और हमने जब वो पार्टी हो रहा था कंसर्ट, तब हमने क्या देखा, वो जो ग्रैंड मदर थी वो म्यूज़िक को एंजॉय कर रही थी और बीट्स के साथ अपने सिर को भी हिला रही थी। अब third question, how did Riya come up with the idea for the band? Riya को ये आइडिया कैसे आया कि वो एक बैंड बनाए? तो फिर इसका आंसर है Riya remembered once her mother told a story about grandmother where she used to play the violin at parties and people would enjoy it so much that they would give her money. ठीक है, तो फिर रिया को क्या आया, एक स्टोरी याद आया जो उसकी माँ ने सुनाया था। किसके बारे में? उसकी दादी माँ के बारे में। जब उसकी दादी माँ एक जवान गर्ल हुआ करती थी, वो क्या करती थी, पार्टीज़ वगैरह में वायलिन बजाते थे और वहाँ पे लोग इतने खुश होते थे और लोग उन्हें क्या करते थे, पैसे दे के चले जाते थे। That is how she got an idea to start a band and use the money to help her family. इसी तरह रिया को ये आइडिया आया और उसने क्या किया, एक अपना बैंड बनाया, बनाया और उसने अपने फैमिली के मदद करने के लिए सोचा।
और फिर fourth question, go ahead and ask your friend right away who said this word. जाओ जाके अपने दोस्तों से पूछो ये किसने बोला और किसको बोला। How does the speaker want to the person to do. Speaker यानी कि ये जो दादी माँ थी वो क्या चाहती थी कि वो लोग क्या करें, ठीक है। Grandmother said this word to Riya. इसका जो पहला वाला क्वेश्चन था मैं उसका आंसर है कि ये वर्ड्स किसने बोले थे, जाओ जाके अपने दोस्तों से पूछो, ये ग्रैंड मदर ने बोला था किसे, रिया को। She wants Riya to ask her friends, वो चाहती थी कि रिया जाके अपने दोस्तों से पूछे if he they would like to form a band together, क्या वो सब मिल के एक साथ एक बैंड बनाना चाहते हैं। तो फिर fifth question, what was the first job that the Four String Band got. सबसे पहला जॉब वो जो फोर स्ट्रिंग बैंड थे उनको क्या मिले। The first job that the Four String Band got was to play at a party for Sarah's great grandparents on the fifth anniversary of their bakery. सबसे पहला जॉब जो रिया और उसके दोस्तों को मिले वो किसने दिए थे, सारा के मम्मी ने दिया था, ठीक है। और वो क्या था कि सारा के जो ग्रैंड ग्रेट पेरेंट्स थे उनकी एनिवर्सरी में उनको गाना था। अब sixth question, what did Riya do with her share of money. Riya को जो शेयर मिले थे उस पैसे में से उसने रिया, uh, उस पैसों का रिया ने क्या किया। Riya put her money in the money box for her family. Riya ने क्या किया, वो जो पैसे मिले थे उसने उस पैसों को कहाँ पे डाल दिए, मनी बॉक्स में डाल दिए। किसके लिए, अपने फैमिली के लिए, ठीक है। तो फिर ये था हमारा आंसर इन ब्रीफ वाला। कल हम करेंगे इसके आंसर इन डिटेल्स। आज के लिए खुदा हाफिज़।